गांठ के लिए कई लोगों को आपने देखा होगा कि उनके शरीर में कहीं-कहीं पर गांठ हो जाती है और वो घबरा जाते हैं कि पता नहीं ये क्या हो गया। कई बार डॉक्टर के पास जाओ तो वो ये कह देते हैं जी इसको ऑपरेशन दे के काटना पड़ेगा, अगर आपको कोई तकलीफ नहीं होती तो पड़ी रहने दो। और उनके पास कोई भी जवाब नहीं होता, क्योंकि उनको पता है एंटीबायोटिक देंगे तो भी उससे पिघलने वाली नहीं है, अगर और कोई मेडिसिन देंगे उसमें से भी वो निकलने वाली नहीं है, तो उसका कोई किसी के पास भी राइट ट्रीटमेंट नहीं मिलता। तो मैं आपको इसके लिए बहुत अच्छा एक ट्रीटमेंट बताता हूँ, आप इसे घर पर कर सकते हैं और आपकी जो गांठ है वो धीरे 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 पिघल कर अपने आप ख़त्म हो जाएगी। आप एक चम्मच हल्दी लें और एक चम्मच एलोवेरा का गूदा ले लें। एलोवेरा जेल बाजार से लाने की ज़रूरत नहीं है, एलोवेरा लाओ, उसको काटो, उसमें से गूदा निकाल लो। तो एक चम्मच एलोवेरा का गूदा, एक चम्मच हल्दी, बस दोनों को अच्छे से मिक्स कर लो। इस तरीके से मिक्स कर लो कि दोनों आपस में पूरे समाहित हो जाए, नहीं तो बेशक खरल के अंदर उसको पीस लेना जिससे वो आपस में एक दूसरे में मिक्स हो जाए। तो बस ये आपकी दवा है। इसको गांठ के ऊपर मोटा-मोटा लेप करके रख दें और उसके ऊपर रुई लगा के बेशक पट्टी बांध दें। इसको रात को लगाकर सो जाएं और सुबह जब उठें तो फिर बेशक ताज़े पानी से या हल्के गुनगुने पानी से साफ कर दें। रोज़ करना शुरू कर दो, धीरे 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 गांठ जो है वो अपने आप अंदर से पिघल कर अपने आप खून में ही मिक्स हो जाएगी और वो बिल्कुल वो जगह जो सतह है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी। और आप कहेंगे स्वामी जी कमाल हो गया, ना कोई चीरा फाड़ी करानी पड़ी, ना कोई टेंशन, ना कोई ऐसी बाजारू दवाइयाँ खानी पड़ी, ना हैवी एंटीबायोटिक खानी पड़ी और हमें पता भी नहीं लगा कब हमारी गांठ, गांठ जो है वो गायब हो गई।